जीवन के रूपांतरण के लिए, हमारे अपने व्यक्तिगत और सामाजिक परिवर्तन के लिए आज हम अपने जीवन में कुछ ऐसे बीज बोने का प्रयास करेंगे जिनकी फसलें हमारे वर्तमान को फलों से अभिभूत करेगी और आने वाले कल को संवारेगी। आज हम उन आदतों के बारे में बात करेंगे जो आदतें हमारे रिश्तों को मधुर बनाती हैं, जो आदतें हमारे करियर का निर्माण करती हैं, जो आदतें हमें सफलता की तरफ लेकर जाती है। आज हम उन आदतों से मुखातिब होंगे। हैबिट्स के बारे में, आदतों के बारे में कुछ कहूं उससे पहले एक मोटिवेशनल स्पीकर के जीवन की घटना कहूंगा। एक मोटिवेशनल स्पीकर बोलने में बड़े गजब के धुरंधर, और जब भी बोलते थे तो लोगों के भीतर भीतर की चेतना जग जाती थी और लोग अपने जीवन को रूपांतरित करने के लिए प्रस्तुत हो जाते। स्पीकर भी ऐसे कि देश भर में अलग अलग जगह जाते, लेकिन किसी भी तरह का कोई चार्ज नहीं करते थे। केवल जन सेवा की पवित्र भावना के साथ जाते और वे लोगों को संबोधित करते। वे जब भी लोगों को संबोधित करते तो अक्सर वे अपनी ओर से एक कहानी का उपयोग किया करते थे। और अब मैं जो कहानी कहने जा रहा हूं, ये उस मोटिवेशनल स्पीकर ने अपने जीवन में 150 दफा इसका उपयोग किया होगा। मोटिवेशनल स्पीकर ने कहा कि किसी समय में एक नगर के बाहर एक संत जाया करते थे और वे संत कच्ची बस्ती के बच्चों को अपने सामने इकट्ठा करते, उन्हें नैतिकता की, जीवन जीने की कला सिखाते और वे सारे मोटिवेशन देते जिससे कि एक अच्छे इंसान का निर्माण होता है। वे बच्चों को इकट्ठा करने के लिए टॉफियां भी बांटते, चॉकलेट भी बांटते, और अगर उन्हें कोई जरूरतमंद बच्चा नजर आता तो वे उसे ड्रेस भी दे दिया करते।
वे इस तरह से अलग अलग गांवों में जाते थे और अपना पुनीत कार्य किया करते थे। जब वो एक गांव में पहुंचे और उन्होंने यही कार्य किया, गांव के बच्चों को इकट्ठा किया, कुछ अच्छी बातें उनको सिखानी चाहिए, तो बच्चों के बीच में एक बच्चा ऐसा भी आया जिसके कपड़े फटे हुए थे, मैला कुचैला था। संत ने उसे देखा, उनके दिल में दया और करुणा आई। उन्होंने उस बच्चे को अपने पास बुलाया और कहा कि क्या तुम मेरी क्लास में रोज आओगे? बच्चे ने कहा, गुरुजी आ जाऊंगा, आप कहते तो आ जाऊंगा। गुरुजी ने अपनी क्लास में उसे जो समझाना था समझाया और अंत में उसे नहला धुलाकर उसके बालों की हजामत करके और उसे नई ड्रेस भी दिला दी। बच्चे ने नई ड्रेस पहनी, बड़ा खुश हुआ। अगले दिन वापस जब संत जी वहां पर आए तो उन्होंने देखा कि बाकी तो सारे बच्चे आ गए, मगर वो बच्चा जिसे उन्होंने नई ड्रेस दिलाई थी वो वहां से क्या था, गायब था। संत ने कहा वो बच्चा नहीं आया। बच्चों ने कहा गुरुजी आप भी किस बच्चे की बात कर रहे हैं, वो तो एक नंबर का जुआरी है, रोज ही जुआ खेलता है, कभी चोरी करता है, कभी इधर उधर से पैसे कबाड़ता है, जुआ खेलता है और अक्सर उसका भाग्य ही पता नहीं क्या है कि वो अक्सर हमेशा जुआ हार जाता है। महाराज जी कल आपने जो उसे ड्रेस दी थी ना, वो हाथों हाथ गया बाजार में, उस नई ड्रेस को उसने आधी रेट पर बेच दिया, जुए में पैसा लगाया और वो हार गया। संत ने कहा कोई बात नहीं, जाओ और फिर उसे बुलाकर ले आओ। पकड़ के लाया गया, चार बच्चे गए, पकड़ कर ले आए। संत ने उसे फिर समझाया, अच्छी शिक्षा दी और कहा बेटा कल की ड्रेस तूने क्या की? बोले सर वो तो मैंने किसमें बेची? तो बोले वो तो मैंने बेच दी। बोले कोई बात नहीं बेटा, मैं आज फिर तेरे लिए नई ड्रेस लेकर आया हूं। और ये कहते हुए उन्होंने फिर नहलाया धुलाया, नई ड्रेस पहनाई। दूसरे दिन उन्हें ड्रेस पहनाई, फिर अच्छी शिक्षा दी, पर तीसरे दिन फिर बच्चा गायब। पूछा वो बच्चा नहीं है? बोले सर हमने कहा था ना वो बच्चा जुआरी है, उसने कल फिर आपकी ड्रेस बेच दी। बात को इसलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि उस बच्चे ने एक दिन ड्रेस, दूसरे दिन, तीसरे दिन, चौथे दिन, पांचवें दिन, इस तरह से कुल 13 दिन तक उसने नई ड्रेस पहनी और हर बार उसे बेच दी और बेच करके जुए में पैसा हार गया।
संत ने जब 14वीं दफा उसे बुलाया और उसे ड्रेस पहनानी चाहिए तो बच्चा गुरुजी के पांव में गिर पड़ा और कहने लगा, महाराज आप मुझे रोज रोज ये ड्रेस मत दीजिए, मैं मेरी बुरी आदत से ऐसा लाचार हूं कि जैसे ही मैं उस मोहल्ले से गुजरता हूं मुझे और कुछ भी नहीं सूझता और मैं सीधा उनके साथ जुआ खेलने के लिए लग जाता हूं। महाराज आप मुझे इस तरह से कब तक ये ड्रेसें देते रहेंगे? मुझे महाराज जी आप पर दया आने लग गई है। एक आप हैं जो मुझे बार बार ड्रेसें देते जा रहे हैं और एक मैं हूं जो बार बार जुए में हारता चला जा रहा हूं। संत ने बच्चे को अपने करीब बुलाया और कहा, बेटा अभी तक तो मैंने केवल 14 ड्रेस ही तुम्हें दी है, अगर तुम्हें एक अच्छा इंसान बनाने के लिए अगर मुझे 140 ड्रेस भी देनी पड़ेगी तब भी मैं 140 ड्रेसें तेरे लिए कुर्बान करूंगा, पर एक बुरी आदत से घिरे हुए इंसान को एक अच्छा इंसान बनाने का प्रयास मैं अंतिम चरण तक करता रहूंगा। जब ये बात सुनी बच्चे ने कि संत कह रहे हैं कि अगर मुझे तुझे एक अच्छा इंसान बनाने के लिए 140 ड्रेस भी अगर मुझे कुर्बान करनी पड़ी तो मैं 140 ड्रेस भी तेरे लिए कुर्बान करूंगा, पर तुझे एक अच्छा इंसान बनाकर रहूंगा। जब ये सुना तो बच्चा संत के पांवों से लिपट पड़ा और कहने लगा, गुरुजी मैंने आपके जैसा सहनशील संत नहीं देखा कि जो एक बुरे इंसान को अच्छा इंसान बनाने के लिए इस तरह से प्रयास कर रहे हैं। गुरुजी मैं आज के बाद आपके सामने कसम खाता हूं कि चाहे कुछ भी हो जाए पर मैं आज के बाद जुआ नहीं खेलूंगा, और ये जो आज आपने मुझे 14वीं ड्रेस पहनाई है मैं इसकी इज्जत रखूंगा और मैं आज के बाद आपके सामने बैठ करके हमेशा आपकी अच्छी शिक्षाएं लूंगा और एक अच्छा इंसान बनने का प्रयास करूंगा। वो बच्चा वाकई एक अच्छा इंसान बन गया, वो एक इज्जतदार इंसान बन गया, वो हमेशा के लिए उस संत का हो गया, हमेशा के लिए उसका शिष्य बन गया। मोटिवेशनल स्पीकर ने कहा, मैंने ये जो आप लोगों को घटना कही है, ये घटना, इस घटना से आप लोग भी प्रेरणा लीजिएगा और सीखिएगा। और ये जो मैंने घटना कही है, ये घटना मैंने कोई सुनी सुनाई घटना नहीं कही है, बल्कि ये सच्ची घटना कही है। ये घटना बिल्कुल सच है, 100% सच है, 101% सच है। चूंकि मोटिवेशनल स्पीकर ये कहानी कई दफा कह चुके थे और उनके सेशन में जुड़ने के लिए कई युवा लोग अलग अलग शहर में भी पहुंचते थे और उनसे प्रेरणाएं लिया करते थे। आखिर एक दिन जब मोटिवेशनल स्पीकर ने यही कहानी कही तो कुछ युवक खड़े हुए और उन्होंने कहा, सर हमारा आपसे एक सवाल है। बोले कहो, क्या सवाल है? बोले सर आप जहां भी जाते हैं अक्सर ये कहानी कहा करते हैं, और जब भी कहानी कहते तो साथ में आप ये भी कहते हैं कि ये कहानी बिल्कुल सच है, 100% सच है। आखिर आप ये इतने दावे के साथ कैसे कह सकते हैं कि ये कहानी 100% सच है? मोटिवेशनल स्पीकर खड़े होते हैं, उन युवाओं के पास जाते हैं, पास जाकर प्यार से उनका माथा सहलाते हैं और सहलाते हुए केवल इतना ही कहते हैं, बेटा मैं इसलिए कहता हूं कि ये बात 100% सच है क्योंकि वो जुआरी बच्चा कोई और नहीं बल्कि मैं ही वो जुआरी बच्चा हूं। वो जुआरी बच्चा कोई और नहीं, मैं ही वो जुआरी बच्चा हूं जिसे गढ़ गढ़ करके एक अनगढ़ पत्थर को उन्होंने प्रतिमा बनाया। आज मैं जिस कारण से इतना बड़ा स्पीकर कहला रहा हूं और दुनिया को एक नई दिशा दे रहा हूं, उसके पीछे उस संत की बड़ी भूमिका है। और मुझे पता चल चुका है कि कोई व्यक्ति अगर किसी पर भी काम करे तो एक पत्थर को भी प्रतिमा बनाया जा सकता है, जिसे लोग कल तक डॉग कहते हैं, उस DOG dog को भी उलट करके GOD God बनाया जा सकता है। कल तक जिसे लोग मानते थे ये नगर पालिका का कूड़ा है, ये कचरा है, ये गंदगी है, ये गाय का गोबर है, ये बकरी की खाद है, ये बकरी की मींगनी है, गाय के गोबर को अगर किसी पौधे में दे दिया जाए तो वो मींगनी मींगनी नहीं रहती, वो मींगनी उस पौधे के गुलाब के फूल में खुशबू पैदा करने का आधार बन जाती है। केवल इंसान पर काम करने की जरूरत है और इंसान पर अगर काम किया जाए तो दुनिया के हर बुरे इंसान को अच्छा इंसान बनाया जा सकता है, हर बैड हैबिट को गुड हैबिट बनाया जा सकता है। शायद अगर संत जनों को कारागार में जाने की अनुमति दी जाए, अगर जेलों में जाने की अनुमति दी जाए, तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि कारागार में रख करके आज तक कोई भी प्रशासन उन कैदियों को ठीक नहीं कर पाए हैं। पर संत जहां भी जाएंगे वे निस्वार्थ जीवन जीते हैं, वे अगर कारागार में जाएंगे तो उनका जीवन बदलेगा। ये बात मैं इसलिए कहता हूं क्योंकि हम भी अब तक अनेक बार कारागारों में लोगों को संबोधित करने के लिए गए हैं और हमने अब तक सैकड़ों हजारों कैदियों के जीवन को रूपांतरित करने का काम किया है।